C.I.E.T.N.C.E.R.T. द्वारप्रस्तुत है पाठ्थे चर्या पर आधारित श्रिंखला ध्वानी शाला तो आईए आप चलते हैं कक्षा चार की ध्वानी शाला में बच्चो आज हम जिस सबक को पढ़ने जा रहे हैं उसका उन्वान है चड़िजा और पौदे की कहानी ये इप्तदाए अर्दो की चौथी जमात का दूसरा सबक है उमीद है कि अब आपको अर्दो जबान सीखने में दिल्चस्पी पैदा हो गई होगी और आप खुद अपनी कोशितों से भी इस जबान को सीखने की कोशित कर रहे होंगे और आगे बढ़ रहे होंगे आई ये इस सबक के हवाले से यानि जिसका उन्वान है चड़िजा और पौदे की कहानी एक नए किसे को एक नए हंदास से पढ़ने की कोशित करते हैं हो सकता है कि आपने पहले भी पढ़ा हो कि दो लोगों के बीच में जब गुस्तगू होती है तो उसे हम मकालबा कहते हैं जिसे अंग्रेजी में डाइलाग कहते हैं तो डाइलाग जाहिर से बात है कि यहां चड़िया और पौदे की कहानी है तो चड़िया तो बोलती है लेकिन पौदा तो बिल्कुल नहीं बोलता लेकिन यह लिखने वाले का कमाल होता है जो शायर है, कहानीकार है, यह जो मदमून निगार है ये उसकी खुबी होते हैं एक इस चीज़ से क्या मुकालमा आदा करा दे क्या बात कहलवा दे जाहिर से बात है कि इसका मकस्द जी होता है कि उसको अपनी बात फुट के अपनी तरफ से ना कहकर उसकी तरफ से कहलवाई जाए चाहे वो चुडिया की तरफ से कहलवाई जाए या पौदे की तरफ से कहलवाई जाए तो उसमें एक असर पैदा होता है उस कहानी में एक नयापन पैदा होता है और बात हम पर जादा असर करती है जो चीज हम नई सोच पाते उस तरह से वो चुडिया सोच रही है, वो पौदा सोच रहा है तो यहां इंसानों के अंदर जो खोबियां पैदा होनी चाहिए जो कुछ होना चाहिए, वो उसका इजहार वो पौदा कर रहा है वो चुडिया को समझा रहा है वो पौदा कि जब मैं खुद बड़ा हो जाओंगा, मदबूत हो जाओंगा, तो मैं जुग जाओंगा, मेरे अंदर कुवत आजाएगी, ताकत आजाएगी, तब तुम मेरे कहनी पर आके बैठ सकती हो, उत पर चाह सकती हो, उत पर सो भी सकती हो, वगयरा वगयरा, तो इस सबक को देखे किस तरह से तुछ चडिया और पौदे के मदब से लिखा गया है और किस तरह आगे बढ़ागवा है आईए पहले हम सबक को पढ़ते हैं चडिया और पौदे की कहानी शाम का वक्त था एक चडिया एक नन्हे पौदे पर आकर बैठ गई पौदा कापने लगा और चिलाया अरे अरे ये क्या करती हो हटो रही तो मैं गिरा चडिया घवरा गई और जल्दी से अलग हट गई पौदे ने उससे उदाज देखा तो पूछा आई भी चडिया तुम नाराज हो गई चडिया बोली मैं क्यों नाराज होती मुझे तुझे सोच कर रोना आ रहा है कि मैं अकेली हूँ और रात होने वाली है मेरे साथी नाजाने कहां चले गई मैंने सोचा था कि मैं तुम्हारी जाली पर बढ़ कर रात काट लूँगी लेकिन तुमने गाक दिया अब सोच रही हूँ इस अधेरे में कहां जाऊं पौदा बोला तुम मुदास मत हो आओ मेरे पास आकर बढ़ जाओ मैं तुमको अपनी कहनी पर कैसे बढ़ आ सकता हूँ मैं तो खुछ चोटा सा हूँ मेरे कहनी देखो कितनी नर्म और पतली है चड़िया फुदक कर पास आब बैटी पौदे ने कहा बी चड़िया तुम बहुत अच्छी हो आओ मेरे पास बैट कर सो जाओ चड़िया बोली तुम्हारे पास बैट कर मुझे नीद नहीं आएगी मुझे तो टहनी पर बैट कर नीद आती है पहुदे ने कहा अभी मैं बहुत छोटा हूँ जब बढ़ा हो जाओंगा तो तुम मेरी टाहनी पर बैखना अभी थोड़े दिनों पहले की बत है कि एक बीज जमीन पर गिरा मिट्टी ने उसे दबा लिया वो मिट्टी के अंदर ही अंदर पूलता रहा और फिर एक दिन उसने मिक्टी से अपना सन निकाला उसके बाद धोप, पानी, हवा और मिक्टी से बढ़ने लगा चिडिया बोली अब वो कहा है पौदे ने कहा अरे तुमनी पैचाना नहीं मैं वही तो हूँ अब रोजाना बढ़ रहा हूँ तुम देखना बहुत जल्द मेरी जड़ें जमीन में फैल जाएंगी मेरी बहुत सी कहनिया हो जाएंगी ये नन्ही मुनी कहनिया एक दिन खोब मौटी हो जाएंगी और मैं बहुत उंचा हो जाऊंगा मेरे अंदर से बहुत सी हरी हरी पत्निया निकलाएंगी फूल खिलेंगे, फल पैदा होंगे, लोग तोड़ तोड़ कर खाएंगे बी चड़िया, फिर तुम भी आना, तुम्हारी भी दावत होगी फिर तुम मज़े से मेरे उपर बैट कर राद गुजानना चड़िया बोली, देखो, वस्वत मुझसे आकड़ कर बात मत करना पौदा बोला, तुम कैसी बाते करती है भी चड़िया जब कहनियों में फल लगेंगे, पत्या होंगी, फूल खिलेंगे तो मैं कैसे आकड़ सकता हूँ, फिर तो मैं और धुग जाओंगा मैं तो सब के खिदमत करूँगा, सब के काम आऊंगा चड़िया बोली, वज़ा तुम्हें बहुत बड़ा बनाए, तुम अभी से बहुत अच्छो हो फिर चड़िया ने पौदे के नीचे रात गुजारी, बारिश हुई लेकिन चड़िया पौदे के नीचे बाइकी रही, पौदे ने उसे भीगने नहीं दिया जब सुब होई, तो चड़िया ये करकर फुर से उड़ गई, रात को फिर आउंगी तो बच्छो आपने देखा कि एक बहुत दिल्चस्प किस्सा है, कहानी की शकल में लिखा गया है और दो लोगों के बीच मुकालमा यानि डायला कराया गया है एक बोलने वाला चड़िया है, दूसरा पौदा है चड़िया की तो अपने कुछ आवाद होती है, कुछ बोलती भी है लेकिन हम इनसानों की जैसे उसकी आवाद नहीं होती उससरा अपने लबजों को अदा नहीं करती और पौदा तो बिल्कुल नहीं बोलता है उसके अंदर तो कुछ भी नहीं, बेजबान है लेकिन यहां कहानी कारने या लिखने वाले ने किस तरह से दोनों को जबान अता का दी है दोनों को जबान की और किस तरह से दूसरे की से मुकानमा कराया है और किस तरह नर्म छोटे शोटे जुम्ले से अपनी बातों से किस तरह एक दूसरे की मदद कर रहे है एक दूसरे को समझा रहे हैं चिडिया जो है उसको सहरा चाहिए अकेली है उसके साथ ही पता नहीं कहां चले गए है लेकिन अभी आए नहीं है रात हो गए है तो वो कहां रहेगी जैसे ही वो टहनी पर आगर बैठी तो टहनी जैसी बात है कि अभी बहुत छोटी है उसको जल लगा कहीं मैं तोक न जाओं तो उसनों उसको मना कर दिया वहां पर आने से और चुडिया कुछ शायद नाराथ भी हो गई या वहां से अलग हो गई तो इस वज़ा तरह हम देखते हैं कि किस तरह से मुकालमा आगे बढ़ता है कहानी आगे बढ़ती है और कहानी बढ़ते बढ़ते किस तरह से जो टहनी थी उसनी अपना किस्सा बताया कि एक बीच था जमीन में गिर गया था फिर उसको मिक्ती ने दबा लिया फिर वहां से उसको नमी मिली, उसने अपना सर निकाला फिर धोब, पानी, हवा और मिक्ती से वह आगे बढ़ा, बढ़ने लगा और बढ़ते बढ़ते एक दिन ऐसा आया कि जो अपको मदबूत हो गया एक फलदार दरक्त बन गया, तनावर दरक्त बन गया, मतबूत हो गया अब उसको जो है ना चेहनी का वो उसको ना तो हवा का गया रहे, ना पानी का ना अंधी का कुछ नहीं अब उसको अपर कोई भी, तो चिडिया का कहने का मतलब यह है इस सबक में जो खाद बात बताएगी है कि जब इनसान के अंदर कोई खौबी पैदा हो जाती है जब उसके अंदर जो है सारी चामों चीज़े आ जाती इस तरह की तो उसकी अकड़ खत्म होनी चाहिए यानि यहने कि अगर हमारे अंदर कोई खौबी आ गई है, हम बहुत पर लिक कर आला मकाम पर पहुच गए हैं बहुत अच्छी जगाँ पहुच गए हैं, तो हमें इतराणा नहीं चाहिए, बलकि हमें और आजिसी से काम लेना चाहिए यानि अपने आपको हम बहुत मुचा आला बने, बलकि जिस दरक्त पर फल लगते हैं, वो जुग जाता है, जिस दरक्त पर फल लगते हैं, तो वो जुग जाता है, वो अकड़कर नहीं चलता है तो इस चिडिया ने सवाल किया था कि दोखो तुम यकड़कर बात मत करना तो इसने वही जवाब जा कि जम मेरे अंदर फोल लगेंगे, फोल लगेंगे फोल खिलेंगे, तो मैं कैसे है कर सकता हूँ तो दाहिर बात थे कि निसमे इन समंगी इन्सानों को भी उसी दरक्त ये मानिन होना चाहिए जब उसके अंदर फोल लगते हैं, फल लगते हैं और उसका वज़न मर जाता तो वो जुक जाता है इसे तरह इंसान के अंदर भी जब कोई अच्छा ही आएती है तो उसे या करना नहीं चाहिए बलकि उसे जुकना चाहिए, लोगों की मदद करना चाहिए लोगों को सहरा देना चाहिए जिस तरह ते वो दरक्त सहरा किसको ज़रा चिडिया को इसी तरह हम इंसानों को भी दूसरे के लिए सहरा बनना चाहिए तो इस सबग का में खाद बात यही है कि हमें जो है दुनिया में इत्राना नहीं चाहिए इसलिए कि सारी चीज़ जो है, यह हमारे हाथ में नहीं है अकर जारा सी देर में क jakiś खम भी हो सकती है तो हमें उन चीज़ों को देखना है कि किस तरा से यह पौदे और चिडिया की मदब से किस तरह से एक अच्छा सबक इनसान को देखाने की कोशिद की गई है अब इसमें हम ये देखते हैं कि किस तरह से हम लफ्जों के अपने जूम्लों में इस्तमाल कर सकते हैं उन बातों को कैसे अलग कर सकते हैं कि जो चड़िया कह रही है जो जवाब जवादा जे दे रहा है उनको किस तरह से अलग कर सकते हैं कि मुकालमा कहा कहा हुआ है कैसे हुआ है क्या क्या किसने क्या बात कही है उनको अलग करके भी दे सकते हैं और बहुत सारी इसकी मश्के हैं तो उदास का मदलब यह खुछ भी हो सकता है यहां रात काक्ना यहां महावरा भी इस्तमाल हुआ है इसी तरह एक लबदा यह नर्म तो नर्म का मखालिफ सक्त भी होगा अगर कोई लबदा यह पतली यह देखो कितनी नर्म और पतली है मेरी टाहिनी देखो कितनी नर्म और पतली है तो नर्म के जगा जो सक्त भी हम लिखेंगे फिर और पतली की जगा मोटी गो जागी इस तरह ऐसे बहुत सारे अलफाद यहां पर राए हैं जो इस तरह के महावरे भी हैं और उनका विलूम भी लिखा जा सकता है जैसे सर निकालना निकालना भी महावरा है तो आईए सबसे पहले हम मश्क देखें मश्कों के जितमें कोई ज़्यादा मुश्किल लफ इस्तमाल नहीं हुए हैं नाराद भी आम तोर पर जो है आम लफ़ है कि आप नाराद ना हो, खफा ना हो, नाखुश ना हो जाएं कोई रात काकना मुहावरा है, यानि रात गुजाना तो इस तरह देखें कोई मुश्किल लफ नहीं है बलकि इस सबक में आप गोर करें तो इस सबक में बीच के पौदे बनने हैं बीच से पौदा उगता है, पौदे के बढ़ने के लिए मिक्टी, पानी, हवा और धूब जरूरी है पेड़ पौदों से इनसान, जानवर, परिंदों को बहुत फायदा होता है पेड़ पौदों से फूल और फल मिलते है इनसान और जानवर उनके साए में आराम करते है परिंदे उनकी शापों और टह्मीटों पर अपना घोसला बनाते है पेड़ पौदे हवा को आलूदा होने से बचाते हैं और बारिश के लिए भी मददग्यार होते हैं हमें जब्यादा जब्यादा प्यर लगाने चाहिए और उनकी ह्यफ़ाजद करनी चाहिए ये तो आम चीजह वो हो गई मुझे जो इस सबक के हो वाले से यहां पर डिक दी गई है लेकिन इस सबक का जो बनियादी बात की गई उसमें यही है कि इस सबक में सबसे अहम चीज़ है कि आदमी के अपनी खाकसारी काई, इंकसारी काहन अगर हमारे अंदर कोई खोबी पैदा हो गई है तो हमें बहुत इतराना नहीं चाहिए बलकि हम किस तरह से अपनी खोबीयों से दोस्रों को फाइदा पहुचा जगते हैं दोस्रों के अंदर वो पुचाई या कैसे पैदा हो सकते हैं और यही इस सबक का खास मकसद है जो चिडिया और पौदे के कहानी की शकल में पैश किया गया है अब इसमें कुछ सवालात ऐसे भी आए हैं जो चिडिया से यह किया जा सकता है कि चिडिया परेशान को हुई पौदे ने चिडिया को अपनी कहनी पर बैखने दे को बना किया चिडिया ने अपने सूने का ढ़ंग क्या बताया जब पौदा प्यड़ बन जाता है दूसरों के किस तरह काम आता है तो जाहिरी बात ये चार पांच सवालात हैं इसमें और भी सवाल की गुंजाइश है कि निकाली जा सकती है तो इन सवालों को जवाब देने के लिए निकाली जवानी तरह भी बता सकते हैं लेकिन ज़्यादा बेहतर होगा कि हमारी पढ़ने और लिखने की महारत ने फरोग पाए तो ज़्यादा ज़्यादा हमें लिखने की महारत पर तो जवज़ देने की ज़रुवत है तो इन चारो पाँचो सवालात के जवाब देने के लिए हमें सबख को कहानी को बार बार पढ़ना पढ़ेगा और उसका जवाब देना पढ़ेगा जो है परशान को तो जाहित bullish है उसके परशानी के वज़े वह अकेली हो गए थी उसके साथ नहीं आयतै राथ तो आचके थे उसको अपनी राथ गुझानना थे तो राथ किस तरह ने जारे इस तरह वो परेशान थी पौदें ने चिडिया को अपनी टैनि उपर बैखने से क्यों मना किया तो जाइड से बात है कि टैनि बहुत कम्रूर है अगर उसके ज़्यादा वजन बढ़ेगा तो वो टूख भी सकती है चिडिया जो बैकती बार बार बैकती उड़ती तो बदन उत पर आतलत करता उसके असर की वज़े से जो वो टहनी टोग भी सकती है तो दोनों को अपने नुकसान का खत्रा एक तो चिडिया परेशान है दूसरा ये टहनी भी परेशान है दूसरी तरफ का अगर इस पे बार बार ये बैकती रही तो मेरी जिंद्गी तो बरबाद हो जाएगी अभी तो शुरू है अभी तो मेरे अंदर इतनी थाकत भी नहीं है जिसमें जान भी नहीं है तो उसी चीजों को मनन पूढ़े है उसने असले के था बताया उसने टो खाया कि मैं तो आपने परह को फैरा ले ति यह उपने सर को शुपा ले तूँँ और इस तरह सोते हूँ जो झाहिर से बात ही वहाँ कि वहां तो इस तरह सून भी सकती थी और जब शाम हो गई तो फिर वो सुब हो ये कहकर और रात को फिर आओंगे यानि एक तरह से दोनों में दोस्ती भी पाइदा हो गी थोड़ मामूली से मुकाले में मामूली से डालाग में एक दूसरे को दोनों समझ गए उसने का गए ठेक है मैं आपकी टैनी पर नहीं बैठ रोगें जब पोदा पेड़ बन जाता है तो दोसरों के किस तरह काम आता था जाहिद से बात है कि आमत्वर मुशाहिजे कीज़ है था सबक में भी बताया गिया, कि वूत से साया मिलता है, हमें फल मिलता है, फूल मिलते है, दरगत, बाद में वे लकड़ी मिलती है, वरा वरा हुज ही। खाली जगों को नीचे लिख्यों यह तो इसे तरह सबक में यह इस तरह के गुझाईश रखे गए है कि लफ जो इस्तमाल है और अगर कांग तो पर उन्हीं लफ़ूं को लिया जाता है जिसमें पहली बार लफ इस्तमाल विखा है गाई या उनका सही तरीके से ने तरीके से तो और वाण पोड़े हैं तो एक चेडिया कनंनन्ह पर डायरतवाद के पहले ही जूमला जो था प्थी कि है कर दो एक चुदीया प्रकवड पर आ कर बैट गई दोसरा जुमला इसका उत स्थेरा जारी डायश पर बैटकर रात काट लूँगी अब जारी बात है डायश है तो फिर सबक देखेगा बच्चा वो देखे का वहाँ डाली लिखा हुआ है तो वह लफ डाली को यहां पर दिख देगा इसी तरह आखरी तीन जुम्ले और है कि मैं तुमको अपनी डायश पर कैसे बच्छा सकता हूं तो यहां पर दाइश बात है कि लफ टहनी इस्तमाल हुआ है सबक में बच्चा सहे मुला उस लफ को देखेगा एक टहनी को लिख देगा और फिर जुम्ले को पढ़ेगा इसी तरह आगे दो जुम्ले हो रहे हैं थोड़े दिनों पहले की बात है कि एक बच्छ जमीन पर गिरा अब किताब में इस जुम्ले को तलाश करेंगे बच्चा और देखे कि वहां बीज इस्तमाल हुआ है और बीज वहां से लेकर यहां पर उस लफ लफ को उस खाली जहों को भरेगा और वो उसको पढ़ेगा कि थोड़े दिनों पहले की बात है कि एक बीज जमीन पर गिरा मेरे अंदर से बहुत सी हरी हरी निकलाएंगी क्या चीद निकलाएंगी भी हरी हरी टैनिया निकलाएंगी पत्तिया निकलाएंगे फूल निकलाएंगे अब निकलाएंगे तो फूल तो मुदक्कर है अगर फूल निकलाएंगे तो जाहिर बात है कि व को बनना उसकर भी गोड करना है चुए हमने ये बताया कि जैसे हम आके बढ़ते चाएंगा ज़बान सेकने में कवायत की आहमें पास रखना है लिहाद रखना है तो मेरे अंदर बहुत की हरी हरी अब हरी खरी का तो हरी यह पत्या निकलाएंगी तो इस तरह तो देखना पांच जुम्लें में पांच लफ़ भर दिये गए और पांच जुम्ले उससरा हमने मुकमल कर दिये किताब के मदद से अब फिर इस तरह यहां देखिए कि पांच जुम्ले बनाईए और खाली जवहों में लिखिए लफ़ पांच लिखेंगा है रात फूल सुबह टहनी हवा इन लफ़ों को हम अपने जुम्ले में किस तरह से इस्तमाल कर सकते हैं अब कोई जरूर नहीं है बलके किताब में जिस तरह से इस्तमाल किया गया वो जुम्ला हमें यहां लिखना नहीं चाहिए वन्ना फिर हमने कोई कर सकते हैं तो जाहिर से बात है कि हर बच्चे का इस्तमाल करने का तरीका अलग अलग होगा कोई कह सकता कि यह फूल मुझे पसंद है कोई कह सकता कि यह फूल बहुत अच्छा है कोई कह सकता कि इस फूल का रंग हरा है यानि फूल को आप किस तरह ते अपने जुम्लों में तुम्रें किसा कॉ'll कर सकते हैं हुं रात को कैसी diminished कर सकते हैं अपने जुम्ले में सुभों को टहनी को हवा को इस तरह से एकी फुर सा हमें बहुत सारे लफ्ज के लैएगा और चारीज बच्चे क्लास में हैं तो चारीज जुम्ले बन जाएंगा और चारिज लोगों के इस्तमाल का तरीका उस लफज को करने का अलग-अलग होगा इसी तरह अगली एक सरसाधिक नीचे लिखू ये मिस्रों को पढ़िए और तस्वीरों को गोर से देखिए एक तरफ तो कोई मिस्रे दे दिया गया है मिस्रे दे दी गया है दूसरी तरफ हड़ी एक साड़क पर पाई दो कुटों में हुई लड़ाई लड़ाई और पाई तो यहां जो है एक तरफ चड़िया की मदब से तस्वीरों की मदब से यह वाज़ करना है कि किस तरह से हम इसमें वाहिद और जमा का फर्क कर सकते हैं चड़िया आया है एक दूस में सब जो ने लोग नटाया है हड़ी एक साड़क पर पाई तो हड़ी जो वाहिद है और दो कुटों में हुई लड़ाई तो यह जो है दो कुट्टी यह जमा हो गया यानि पिलूरल हो गया इसी तरह बहुत सारी तस्वीरें नीचे दी गई हैं जिसमें इसम और जमा को यह दिखा जाएगा या पर धाय तो परों लिखा जाए क्या यह आई इन इस तरहों को गौड से देखना उनका माइनुटा अब्सरवेशन करना है और वह दो की मदस्किन हमें लफ लखना है और यह कि जुदिए कि हमें वाहिद और जमा की और पैचान हो जाए और हमारी मश्क पर डिखने के सुरते हाल में जो चीज गलती आती है वो इमला की होती है या वरतनी की होती है जैसे सुभो का इमला खिद्मत, दावत, नाराद, फिर रोजाना तो अब इसको हमें सही तरीके से कैसे दिखा जाएगा वो किताब की मदद से ही हम इसको सही ली सकते हैं जैसे इसमें लिखा गया है सुभो के लिए सीन, बे और बड़ी हे इस्तमाल हुआ है लेकिन जाहिर से बात है कि ये इमला सुभो का गलत है हम जब सुभो का इमला लिखेंगा तो सुभाज, बे और हे है अर्दू में कुछ आवादें जरूर ऐसी है कि एक ही आवाद के लिए तीन हर्फ हमारे हैं इस्तमाल होते हैं या कुछ ऐसी है एक ही आवाद के लिए कई के हरोफ इस्तमाल होते हैं जिसकी वज़े से ये मुश्किल बढ़ जाती है लेकिन चूंकि उन लफ़ों को इस्तमाल करना है उन आवादों को बोलना भी है उन आवादों से बनने वाले लफ़ की भी मश्कननी है तो इसकी वज़े से उर्दू मेके में इमले की आहिमे बहुत बढ़ जाती है यानि इमला उसे कहते हैं कि किसी लफ़ में हरूफ कितने हरूफ हैं उनकी सही तर्टीब क्या है और उनका सही जोड क्या है उसको इमला कहते हैं तो इमला जाहिर से बात है कि सिर्फ बोलने की सूरत में नहीं जाहिर होता है बलकि लिखने की सूरत में जाहिर होता है, वरतनी हम कहते हैं, वो सही से गलत है, तो वो जब तक हम किसी लफ़ को लिखेंगे नहीं, तब तक पता नहीं चले कि ये लफ़ हमने सही लिखा या गलत लिखा है, तो सुबह को हमें सीन से नहीं सुआज से लिखना है, इसी तरह ख कुं सा chara way अब इसे और ख़ी बिया आवाद हुर पंचानी है और खीड़ में पैंच अरो खिद्मत रिखा यह भी हमारे जहरें में वाज़ होनी चाहिआ है। और हम बच्चों को उसको बढ़ाइज़ात और लेंक तांकि वह बच्चे घरी कि उसको उसको हैं कि यृ तरिक इसे ऑखिशे लफ़ी उसकिके लिख सक हैम वह शृ नाराज नाराज नुटेट लए अभात खで वहाद इसतो कि अच्छिकव स्क्षिफू मे stripes य están neighbours यहां उन इमिलों की मदद से सही कर लिख सकते हैं, इमिलों की सही शनाक्त कर सकते हैं, लबजों को सही तरीके से लिख सकते हैं, और लबजों को सही तरीके से हम अदा कर सकते हैं, बोल सकते हैं, एक लबज आजा है फिर, तो दो आवाद हैं यहां भी रुफा की भी हैं, एक फौज हम लिखते हैं फौवारा लिखते हैं तो वह आवाद दोरी या फौजी लिखते हैं फिल्म कहते हैं तो एक आवाद या फा की है एक आवाद फा जिसको हम फल कहते हैं फौल कहते हैं फुलवारी कहते हैं फाहुडा कहते हैं तो उस वक्त आवाद इस्तमाल होती है इन वहां पर हम पर कर सकते हैं कि यह लब फिर नहीं फिर है दोबारा अर इसे तरह रोधाना आहाम तर पर जीमें साथ जो आवाज हमारे उर्दू में वोडी जाती है वो से जाल है Missouri we all वगरे वगरर तो पाँच आवादें जीम Is Got मीलत हो जाती हैं हिंदी में चीड हम लगा गा काम चला लेते बैंदी में उसको उर्दीय मी लिखेंगे यह पता होना चाहिए कि कौन सी आवाज, कौन सा हर्फ वहां इस्तमाल हुआ है, कौन सी आवाज इस्तमाल की जाएगी तो यह मश्च को बहुत अहम है कि इमला दुरस्त करना है इमला दुरस्त करने के लिए आम तोर पर जो है गलत इमला दे कर सही लिखवाए जा सकता है दूसरा उसका तरीका यह हो सकता है कि उस्ताद जिस सबक को पढ़ाएं उस सबक में जतने भी मुश्किल अलफाज आए हैं उन सबक को डिक्टेट किराए जाएगी डिक्टेट किराने से ही हम सही इमला जुमार की पहचान कर सकते हैं डिक्टेशन का मतलब यह भी है कि हम उसकी मदद से लेंगविज सीखने की चारो स्किल से एक साथ डिवलप होती है कोई भी स्किल जो है जबान की अलग से डिवलप नहीं हो सकती है बलकि इंटीग्रेटिक फार में डिवलप हो सकती है फार्ज कर लिजे किसी के वो इंवला लिखाया जा रहा है उसमें डिक्टेटिक टिशन की तो पहले वो सुने गा सुनने के साथ साथ वो समझेगा फिर वो खुद बोलेगा और बोलने के साथ साथ भो लिखेगा बच्चा लिखते हुछ जो पढ़िए नहीं तो इस तरह सुनने बोलने पढ़ने और लिखने चारों महारत ने जबान की एकसाइग डिवलप और इंडिक्टेशन में और ये एक बहुत अहम एकसरसाइज हर उस्ताद को इसके बार बार मशकरानी चाहिए ताकि बच्चे काइमला जुरुस्त हो जाए उसका तलफुस सही हो जाए उसके खरोस की सही शनाक्त हो जाए और उनके सही जोड से वाकिव भी हो जाए अगली एकसरसाइज हम देखते हैं कि नीचे लिखो जुमलों में रंगीन लफ़ों के मggतजाद खाली जहाम लिखिये हैं अब यहां कुछ रंगीन खत जो कई जुमले लिखे हो जए हैं 5 जुमले लिए लग लग जो हैं बलके 10 जुमले हैं उन दजब्लों की मज़स से, उसमें कुछ लफ जो है कुछ अलग रंग में दे दिये गए हैं अलग रंग में जो लफ लिखें गए यानि जो रंगी इन लफ है उन लफव के हमें मतदाद लफ लिखना है यानि कौन सा लफ आयेगे उसका मतदाद क्या होगा कि यहां भी पिछली सरसाई जो ही ए, कि ऐन्टॉनिम से यह मुतजाद लब दो कि किस तरह मुषक की जा सकती है, उसी तरह हम यहां पर भी कर सकते हैं तो ज़य से शाम का वक्त था, अब शाम होगा तो दिन का वक्त था, यह सुब का वक्त था, यह सुब आएगा आईसे तरह पौदे ने उससे उदास देखा तो उदास का मतरादी वो मतदाद किया होगा, खुश होगा मुझे तो ये सोच कर रोना आरहा है अब रोना का विलूम क्या हो सकता है? जाहिर से बात ही कि आपके जहने फौरण आएगा कि हसना मुझे तो यह सोच कर 언द आ रहा है तो इस तरह यह द्जमले यहाँ दिये हुए है है इन द्जमलों में एक लफज दिया गया और उनकी मत मत अनको देखकर फिर हमें पहर देख मुथद्धाद लफजों यहाँ तो दिये गये हैं लेकिन इस तरह से और मश्क हम कर सकते हैं अगली एकसराइथ बहुत इहम ये भी हम कह सकते हैं कि 좋다 एक किस्य कहा जाहित बात है कि इस सब्वब्र जायलांग। लिए जाइलाग हुआ है एक चिडिया है और दूसरा पोड़़ा चिडिया कुछ कहती है तो पोदा जवाब देता है पोदा कुछ कह रहा है तो चिडिया जवाब दे रहे इस तरहु से इतमें पांच जो है वह उप किसे कहा है उसका नाम लिखना है। यह से अरे अरे यह क्या करती हो हटो नहीं तो मगिरा अब जाहिर से बात ही कि यह तो पौदा कह रहा है चिडिया से अब यही बात हमको लिखने कि पौदा चिडिया से कह रहा है चिडिया पौदों से कह रही है यह पौदा चिडिया से कह रहा है वगरा वगरा इस तरह मस्तन को यनि सबब को बहुत गौर से पड़ेंगे कई बार पढ़ना पड़ेगा और पढ़ने के बाद ही हम इसकी मश्तन कर सकते हैं इसी तरह कुछ अगली मश्तन के बहुत नीचे दे हूई तस्वीरों के बारे में त्थी जमले लिखें। पहरे तस्वीर एक गम्ला है। उत में पौजा लिखा हुआ है। दूसरी तस्वीरMA 생각 है। चिरिया है ठेजी पर बैकटी हुई है। तो दूसरी तस्वीरों की मतर्द से भी है। गमला जहाँ जिस पाउजर भी लगा हुआ है जिसमें उसके तीन लफ़ लिखने चिडिया के टेहनी पर बैटे हुई है उसके लिए तीन जुमले लिख लिख लिए यानि छे जुमलों के लिखने के यहां मश्ख हो गई इसी तरह आपने और इसके पहले भी देखा कि हमने ज तो इस तरह जुम्रों के बार-बार मश्किक से हम इस सबग को बेहतर तरीक से समझ ले रहे हैं इस सबग की एक और एकसर साइध बहुत नहीं में एक लिसानी खेल के तोर पर दिये गई हैं कि इसमें कुछ हरूफ अलग-अलग खानों में लिख दिये गए हैं और उन खानों के नीचे दद जानवरों की तस्वीरे हैं यानि पहली तस्वीर जो है चीता की है फिर जिराफ, गेंटा, शेर, हिरन, खरगोश, रीच, हाथी, गीदर और लोमड़ी यह दत जानवरों की तस्वीरे हैं और लफ लिखेंगे हैं अलग अलग खानों में उनके हुरूफ लिखेंगे हैं उन हुरूफ की मदद से हमें उन जानवरों के नाम तलाश करके और उनको अंडलाइन करना है कि कौन सा यह सो कभी ओपर से नीचे दाएं से बाएं ओपर से नीचे इस तरह तरह पर यह भी बच्छों के लिए बहुत दिल्चस मश्क है और यह को असानी से कर सकते हैं अब आखिर में हम देखते हैं कि इन लफजों को बलंद आवास से पढ़िये और खुशकत लिखिये शाम, वक्त, नाराद, जमीन, खिद्मत तो दाहिरी बात यहां लिखने की मश्कुल रही है याँ अच्छा लिखने की मश्कुल रही है और उनको सही अदाईगी से पढ़ना भी है तो थो आप ने देखा कि इस तरह जो है चिड़्िया और पोधे की कहानी एक बहुत अच्छा सबह कि इसमेग डाइलाग की मदद से ना सिर्फ चिड्या और पोधे की कहानी की बिच में मकान najwięा कराः गया है बल्कि इस कहानी की मदद से हमें किस तरह होना चाहिए कैसा बनना चाहिए हम दोसरों की मदद किस तरह कर सकते हैं कैसे तो हमारे अंदर अगर कोई खोबिया पैदा हो रहे हैं कुछ सिफात आई हैं कुछ अच्छाईया हैं तो उन अच्छाईयां सिर्फ हमारे अपने लिए नहीं हैं बलकि हम उन अच्छाईयों के मदद से दोसरों के भी मदद कर सकते हैं तो इस सबक के जरीए हम ना सिर्फ एक अच्छे जो वाइलों से वाकिफ हो रहे हैं बलकि जबान सेखने की जो महारते हैं उनको भी सीख रहे हैं और कवायत का हिस्सा भी हमने यहाँ पर बहुत कुछ सेख लिया है उम्मेद है कि आप इस मश्क को इस सबक कौर पढ़ेंगे और उसमें देगें मश्कों को मद्यद गौर फिकर से और उसमें बेहतरी पैजा करेंगे बहुत बहुत शुक्री आपका प्रस्तुती C.I.E.T. N.C.E.R.T. नई दिल्ली भारत